नमस्कार जहिन उजास रूगरू में आप सभी का बहुत-बहुत स्पागत अभिनन्दन मैं हूँ डॉक्टर आदर्श। ने बीए-बीएड किया है, एमेड किया है, दो सब्जेक्ट में में हैं और एमफिल भी किया है, साथ ही पीएचडी होल्टर है और पांच विश्व में जो कि पीजी डिप्लोमा कर रहे हैं, तो जाहिर तोर पे आपके दिमार्थ में एक छवी उबर के आ रही होगी और वह छ प्रेणा शोत, आधर्णिये, कर्णल, बल्देय सिंग जी चौधरी, आज उजास में आप सबसे रूबरू हो रहे हैं, वो युवाओं के प्रेशनों के उत्तर भी देंगे, लेकिन इस से पहले कि वो प्रेशनों के उत्तर दें, हम सर्वप्रथम आपसे जानना चाहेंगे बल्देय सिंग जी कि आपकी जिन्दगी का जो सफर बहुत बहुत बेमिसाल है, सब के लिए प्रेणा दाई है, इस सफर की किस प्रिकार से शुरुआत हुई, और ये कैसे आगे बढ़ा, और आज आप जिस मुकाम पर हैं, उस तक आप कैसे पहुँचे, बल्देय सिंग ज जहां तक बात मेरी जिवन यात्रा की है, काफी लंबी यात्रा है, जोदपुर बार्टमेर के बॉर्डर के उपर में, थार के मध्य में, एक गाउम में ही नहीं, एक ढहनी में पैदा हुआ था, आठवी तक अक्सार तक गाउम में बढ़ा, नाइंत के अंदर में साइंस ल अच्छी स्कूल में मरती करवा दिया, बट उसी साल अकाल पढ़ गया, दाजा जी की डैथ हो गई, मरती भोज करना पढ़ गया, दो बेनों की साधी भी करने पढ़ गई, आर्ति किस्तथी और कराब हो गई, टैंथ करने के लिए काफी मुश्किलों का सामना करना पढ़ा, फैक्टरी में गया, कुछ पैसे मैंने काम करके जुटाया, कुछ पैसे पिता जी ने दुट से नॉन ले करके फिर टैंथ करवाई, इलेवन्त करवाना और जदा मुश्किल हो गया था, उस साल और अकाल पढ़ गया था, उस जबाने के अंद में दो दो तीन दिन अकाल एक सेना में और एड़फोस में फॉर्म बढ़ने शुरूर कर गये थे, और फिर मैंने एक्जाम के लिए उनके छुट्यों के बाद में एक्जाम दिये, पर मैं सोचा कि एक्जाम दो दे दिये, पर तो कहीं अड्मिशन लेना जरूरी है, गाउं वापस चला गया तो यहां वा सब्कान बढ़ना शुरू कर दिया, तो वो भी मुझे ज्यादा सपोर्ट नहीं कर पाया, और लगीली उसी टाइम के अंद में मेरा सेना के अंद में जवान के तौर पर सेलेक्शन हो गया, और मैंने आमी चॉइन कर ले, कहीं कहीं दिल के अंद में था कि मुझे कुछ बड कर दो कि अंद में देपार्टमेंट के तौर पर ही बीएड टेक के अंदर में नंबर पड़ा, बीएड टेक पच्वड़ीशे की उसमें गोर्ड मेडल मिला, एमेड की स्पिनिश इमला से और उसके बाद फिर नाइंटी एट के अंद में एक बार मुका मिला, एक्जाम दि के वहाँ से भार निकला, आफसर बन गया, आफसर बनने के बाद भी एड़ुकेशन कंटीनू रखी, 15 सब्जेक्ट में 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 की, एमफिल की, पीएड डी की, और भी एड़ुकेशन कंटीनू है, चार सब्जेक्ट के अंद में पीजी डिप्रोमा की है, पासे में जब तक मेजर बन गया था, तब तक मेरे गाउं के अंदर में बिजली निकी थी, बट संधास जारी रखा और अभी तक भी जारी है, उसके बाद में सेना के अंदर में भी जहां-जहां रेस्पॉंसिब्रिटी मिली, अच्छा काम किया, आमे कमणर का कमडेशन कार्ड मिला, उसके बाद में जEN के Сीट के अंदर में जयंड के इनचेसी कंडिजन को आड परेट के लिए ले लेका आया, उसके बाध में साल कंक्रीजन के अंदर में इन्डिया की तरफ से स्रेक्शन ह sencill हो हुआ काट बंडू गया और अभी एंससी के अंदर में कंटिडियू है जॉइन फेमिली हैं दो भाई हैं अभी बहुत अच्छी पोजिशन के अंदर में हैं दोनों भाई के चार बच्चे हैं चारों बच्चे दिल्ली के अंदर में दिल्ली विश्वित जाले में और अच्छी पब के अंदर में एक दिन था जब हमारे पास साइकल लेने तक की एक फनिशिल कंडिशन नहीं थी पर आज कर में चाचर कारें खड़िये अब कार की बात को अदर्वाइस नहीं लें मैं इसलिए बता रहा हूं कि आज के जमाने के अंदर में कार रखना और संपना अदमी के लिए संघर्स करके पढ़ाई की और आप अपने 30 या 35 साल की इस संघर्स के दोरान एक आर्थी किस्ति कमजोर आर्थी किस्तती से एक अच्छी पोजिशन के अंदर में आगे गाउं में अच्छा घर बना दिया और अभी हम लोग बहुत खुश हैं और माता जी पिता जी बहुत क्योंकि उन्होंने जो संघर्स किया था और उन्हीं की जिन्रगी के अंदर में उनके बच्चे जॉइन फेमिली के इंदर में साथ में रहकर के प्रूग्रेस कर रहे हैं और खुशी हैं यही मेरी जात्रा है बिल्कुल सही है सर कि हर माबाप का सपना होता है कि उनका जो परिवार है वह खुश हाल संयूप परिवार हो और उनके बच्चे संयूप परिवार में बहुत अच्छी तरीके से रहें आप बहुत भागेशाली हैं और हम सब बहुत भागेशाली है कि एक ऐसे वेक्तित्व से रूबरू हो रहे हैं जो कि इस थार की भूमी का बहुत होनार लाल है और अकालों से जूजते संगर्ष के साथ पढ़ते पढ़ते आज भारती सेनेक का गोरोशाली आफिसर है सर हमारे जो विद्यारती है वो आप से रूबरु होंगे अपने प्रेष्णों के माध्यम से ऑ उन-लाइन माध्यम से तो वह इसलीगंदी अ कि आपकी कहानी का प्रारंबिक आदा हिस्सा भू सारी युवाओं हीवाओं का हिस्सा लेकिन उस कहानी का जो आप पार्ट है जो आपने बहुत अपनी मेहनत के साथ गौरवशाली बना लिया है वो ये लोग भी बना पाएं तो अब मैं वीच में से हड जाता हूं और सीधे आपसे विध्यारती रूबर होंगे और सबसे पहले हमारे सार्जेंट देविंदर अपना प्रेश्ण लेके आपके समुक हो रहे हैं देविंदर जैन सर मैं सार्जेंट देविंदर कुमार मैं नंसीच थडियर का कैड़ेट हूं मैंने पिछले सार थरसन एकम भी किया है सार मैं आयमिया ओफिसर बनना चाहता हूं उसके लिए न्सीच इस्पेशल एंट्री या सीडियस इन्में से बेतर क्य जैन साजेंट देविदर जहां तक बात एंसीच स्पेशल एंट्री की और आयमे की है मैं समझता हूं कि एक व्यक्ति खुद अपना सबसे बेस्ट जज्ज होता है आपको डिसाइड करना है आपको पता है कि आयमे के अंदर में 32 वेकंसी पर बैच होती है और 64 वेकंसी पर होती है तोल वेकंसी 1,000 होती पर यह उसने सीकिवार्फुद एक की होती है ओडिय के अंदर में 100 वेकंसी होती है मेल के लिए और 10 vacancies होती है फिमेंट के लिए आपका यदि रिटर्न बहुत स्ट्रॉंग है तो सटेली आपको IMA की जनरल एंट्री के लिए जाना चाहिए पंदो आपको यदि अपने रिटर्न पे परोसा नहीं है तो आपको NCC Special Entry में फॉर्म बढ़ना चाहिए ताकि आप SSB तक जरूर पहुचोगी आपको डिसाइट करना है कि इसमें से आपके लिए कौन से बटर रहेगा जै हिंसर, मैं Senior Under Officer सुगना चौधरी मैंने इसी वर्स NCC के C Certificate का एक्जाम गिया है मैंने NIC, EBSP जैसे नेस्टल केंप्स किये हैं सर, NCC में Girls कम ही जॉइन करती हैं और जो जॉइन करती हैं उन्हें काफी समय देना पड़ता है तब सवाल ये उड़ता है कि आखिर ऐसा क्या है NCC में जो एक स्टुडेंस उसे जॉइन करें और उसे अपना समय दे कैसे NCC उसके उस टाइम से भी ज़्यादा इंपोर्टेंट है जैहन सुगना सुगना आपका नाम सुनकर के बहुत खुशी हो रही है मेरे को मेरी छोड़ी बेन का नाम भी सुगना है जहां तक सवाल आपने किया है कि NCC में इतना समय देना पड़ता है और NCC किस प्रकार हमारे उपयोगी हो सकती है तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज की जमाने के अंदर में डिग्रीज या परसंटेज जो डिग्रीज के अंदर में लेते हैं उसकी कोई बहुत बड़ी वैल्यो नहीं है आज के जमाने के अंदर में जहां भी आप जॉब में जाओगे तो आपके अंदर में demonstrable skills क्या है उसकी बहुत बड़ी value है किसी भी फिल्ड के अंदर में जाओगे demonstrable skills होने चाहिए अंदर में तभी आपको उसके लिए fit बाना जाएगा NCC एक normal बच्चे को एक ऐसा cadet बना देती है, a cadet of steel nerve मैं कहना चाहूँगा बना देती है आपके अंदर में leadership, आपके अंदर में decision making, आपके अंदर में never never giving up attitude लोगों के साथ में different caste culture और religion की लोगों के साथ में काम करने का, तालमिल पिठाने का तरीका different लोग, different जगे पे रहने का तरीका, independent रहने का तरीका, सबके साथ में milker के काम करने का तरीका यह जो skills NCC आपको देती है, यह life के अंदर में बहुत ज़्यादा काम्याग होती है और NCC के बच्ची इसी वज़े से सब जगे पे ज़्यादा मांग में रहते हैं, डिमांड में रहते हैं तो उस contingent को पहले गवर्णर से मिलना होता है, तो मैं गवर्णर से मिलने के लिए गया, तो वहाँ पे उनके प्राइविट सेगेर्टरी थे, जो कस्मी एट्विश्टीर सर्विसेज के ऑफिशर थे, जैसे अपने राजस्तान में R.A.S. होता, वो K.S. तो जैसे ही मैं गय गया वहाँ पे और मैंने का एगी गवर्णर साब से मिलना है, मैं NCC आजा हूँ, तो एक दम वो खड़े हुए कुर्सी से और वहना ने मेरे को सेल्यूट किया और कहा, सर मैं NCC से बहुत प्रभावित हूँ, आपने NCC का नाम लेकर के और मेरे जो एना, एक दिल के अंदर म मैं एक मेरी मेमोरी ताजा कर दी, मैं आज KS हूँ, तो सिर्फ NCC के वजशे हूँ, NCC मैं गया, उससे पहले मैं बहुत ही एक शाही स्टूडेंट था, मैं बोल नहीं पाता था, NCC आमने ऐसा स्टेज प्रवाइड किया, कि मैं एक कॉन्फिडेंट आदमी बन गया, मेरे अ एक विश्वास पैदा हो गया, कि मैं कुछ कर सकता हूँ, लाइफ के अंदर में, और मेहनत की, और मैं KS बन गया, ये सब NCC की देन है, तो NCC को आप सिर्फ एक सेना के जाने का माध्यम नहीं समझे, जीवन के हर कार्य में, आप एनी वाक अफ लाइफ, कहीं पर भी आप ज जरूर हासिल कर लेंगे, जैहन सर, मैं एर रोवर स्काउट पूर्माराम, जिस परकार NCC में एर विंग होती है, उसी परकार स्काउट में ही होती है, मैं उसका रोवर हूँ, सर, ग्रामिंट शेतर के युवा, अपना करियर एर फोर्स में बनाना चाहते है, लेकिन हमारा व सोच की है, यदि आप एर मैन बनने की सोचते हो, तो एर मैन बनोगे, और यदि आप ऑफिसर बनने की सोचते हो, तो आप ऑफिसर भी बन सकते हो, आपके आस-पास में बहुत सारे उदान मिल जाएंगे, जो बिल्कुल कहीं टीचर थे, कहीं पर पटवारी थे, पर आज वो Satisfy हो रहे हो, Aerman बनने के लिए Satisfy हो रहे हो, तो Aerman ही बनोगी. Officer बनना है, तो एक ज़्यादा संघर्स करना पड़ेगा, क्योंकि कोई भी बड़ी चीज हासिल करने के लिए बड़े संघर्स की जरूरत होती है, बड़े महत की जरूरत होती है, बड़े परिशन की जरूरत होती है बड़े सेक्रिफाइस की जरूरत होती है और इन सब चीजों के लिए आप यदि तयार हो तो आप आप आफिजन भी बन सकते हो किसी ने बिल्कुल ठीक कहा था कि सोच को बदलो, सितारे बदल जाएंगे नजर को बदलो, नजारे बदल जाएंगे किस्तियों को बदलने की जरूरत नहीं दिसाएं बदलो, किनारे खुद बखुद आजाएंगे जय एंसर, मैं रौवर सोन गुदर मैंने इस वस्ट, स्कावटिंग में राजीपाल भुर्सकार प्राप्ट कर लिया और अब मैं राश्ट बदल बुर्सकार के पदपर अगर सरूँ स्कावटिंग में सामाजी कारे की बाहना विच्छित की जाती है सर, क्यां, समाज कारे में भी अपना केरियर निर्मार चंपा हो है तो हमें क्यां करना सही भी जैन सोनों, आपको राजिपाल भुर्सकार प्राप करने के लिए कॉंसलेशन्स और यस, सोशल वर्क के अंदर में केरियर बहुत अच्छा बन सकता है मैंने भी MSW पर रखिये, मास्टर सेंट सोशल वर्क इंदर कांधे देशन ओपर निशिडी से और TIS, Tata Institute of Social Science, BAB करवाती है और MAB सोशल वर्क के अंदर में करवाती है बहुत सरी उनिशिडीज हैं जो की MA सोशल वर्क करवाती है और यदि सोशल वर्क में एजुकेशन नहीं भी हो, तो भी कोई फरक नहीं पड़ता है बात है सिर्फ पैशन की, जिदि आपका पैशन है सोशल वर्क करने का, आपका इंटरस्ट है सोशल वर्क करने का, सोशल वर्क के अंदर में आगे बढ़ने का बहुत सारे NGO जहें जिनके साथ में आप काम कर सकते हैं और बहुत सारी corporate houses हैं जिसके दर में social worker लोगों की बहुत दिमांड रहती है क्योंकि आज कल CSR corporate social responsibility सरकार ने compulsory कर गिया सभी के लिए तो उसके दर में social work education वाले लोगों की जरूर पड़ती है इसलिए इसके दर में बहुत अच्छा केरियर बन सकता है और especially जब आप scout role में रहकर के आपके इंदर में आप interest डेवलोप हो गया है तो suddenly आपको इसी field में जाना चाहिए क्योंकि जिस field के इंदर में interest होता है उसमें आगे बढ़ने के chances और प्रगदी करने के chances बहुत अच्छी हो जाते है जैन सर, सर मेरा नाम यू राउल है और सर मैंने सन 2019 में RDC, ELC और IEM attachment camp भी की है सर मैं यह जानना चाहता हूं कि NCC एक बहतरीन विकल्प है व्यक्तितों विकास का परन्तु वे विद्यार्थी जिने यह मौका नहीं मिल पाता है NCC में आने का वो अपने व्यक्तितों का विकास कैसे कर सकते हैं जहन राउल, यस आपने ठीक कहा कि NCC एक personality development का बहुत चाप आप्शन है बट NCC जिनको मिल जाती है वो बहुत ही fortunate है अज देश के अंदर में 35 क्लोड स्टूडेंट है जिन में से सिर्फ 13-14 लाख स्टूडेंट्स को ही NCC मिल पाती है सिर्फ 13-14 लाख अब बाकी के पास में क्या उप्शन है यस NCC नहीं मिल पाती है तो नेरो युवा है, NSS है, Scout है, Rower है यह सब साब आप्शन्स भी हैं personal development कराने के और वो भी इसी प्रकार की तकरीबन training देती है तो मैं कहूंगा कि बच्चों को वो जॉइन करना चाहिए यदि वो नहीं कर सकें तो summer camp होते हैं, winter camp होते हैं उनको जॉइन करना चाहिए वो नहीं कर सकते हैं कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो financially उनके parents support कर सकते हैं तो kellogg's वगरा के जो camp होते हैं और mountaining camps होते हैं जो paid mountaining camp होते हैं rock climbing camp होते हैं इस प्रकार के camp को join करना चाहिए उसके बावजूद भी यदि नहीं हो पाता है तो हम NCC caddits का, scout and rover का, NSS का, narrow yoga का ये फर्द बनता है कि हम अपने भाईयों को schools and colleges के अंदर में, गाओं के अंदर में, camps organize करके और उनको aware करें और उनकी प्रस्थनटी को development करें क्योंकि हर एक आत्म इतना fortunate नहीं होता है कि ये organization जॉइन कर सके तो हम लोग जो fortunate हैं जो हम, we should be very grateful to the God and the government कि हमको इस प्रकार की free के अंदर में इस प्रकार की facilities मिली हैं और हम अपने प्रस्थनटी को development करते हैं तो हमको ये transfer कहीं कहीं society के अंदर में आगे भी करने चाहिए, ये हमारा first बनता है और इसी से बागी सब बच्चों को भी प्रस्थनटी development करने का एक अच्छा मोगा मिलेगा जैंद सर, मैं ग्रामिन उजास रोवर देविंदर कुमार सर ये उजास की नई विंग है जो गाहों से जुड़ी है मैंने इसमें निपून certificate प्राप्ट कर लिया है इस वर्स मैं राजिपाल पूसकार की त्यारी कर रहा हम सर हम अपने गाहों की विकास में किस तरह योगदान दें जैंद दिवेंदर आपको उजास का निपूनता certificate हासिल करने के लिए कांसलेशन्स आप जो राजिपाल पूसकाल के त्यारी कर रहे है उसके लिए गुड विशेज जहां तक गाहों में विकास के लिए भागीदारी की बात है या आपके योगदान की बात है आप जैसे पडले के युवा, सिक्षित युवा गाओं के विकास के अंदर में बहुत बड़ी भूमी का निबाश सकते हैं गाउं के लोग इतने जागरुप नहीं होते हैं, और गाउं के लोगों के कोई आवाज नहीं होती है, तो इक सिक्सित युवा होने के नाते आप गाउं के लोगों की आवाज बन सकते हैं, और सरकारी कार्यालियों और गाउं के बीच में बहुत बड़ी कड़ी का काम कर सकते काउओं की अज्ञांता की वज़े से योज़नाय काना की है वी अज्ञांता की लोग इस परेंग नहीं हो परते हैं तो oni गाउओं की लोगों को जातरिक रेंग Canyon की जिए और गा उन्यूं defendant को गाउंट लीए दूसरा क्रिशी विकास की बहुत सारी यूजने ही होती है जो गाउं की लोग उनको प्यूग में नहीं ले सकते हैं लोगों को अवेर कर सकते हैं और लोगों को उनको किनायवित करने में आप मदद कर सकते हैं तीसरा, बहुत सारे NGOs होते हैं जो गाउं में विकास करना चाहते हैं, परनतों उनको गाउं में प्रॉपर सपोर्ट नहीं मिलता है, तो आप उनके बीच में कड़ी बन करके, उनने NGOs को गाउं में लागर करके, गाउं के समश्याओं के बारे में उनको आउगद करवा करके, औ तो इस परखार की लोगों को गाओं के अंदर में अला करके और उनको सम्मानित किया जा सकता है और गाओं के प्रती उनका अटेच्मेंट बढ़ा जा सकता है गाओं के प्रती एक अपनक्त्व की फीलिंग उनके अंदर में आएगी तो वह गाओं के अंदर में जरू डिलॉप्मेंट लिए इंवेस्ट भी कर सकते हैं और गाओं के दूसरे लोगों को भी जो आसपास कहें उनको रोजगार भी उपलब करवा सकते हैं क्योंकि वह संपन उसके साहत के अंधर में आपके बहुत आपकर डियांधेश क०ूंत हैут तो उसके साथ आपकी 50 villages भार्वेर के अंदर में बहुत चा काम कर रही है, उनके अंदर में गाउं की कुछ लोगों को जो बच्छे होनहार हैं परन्तु सादन संपन नहीं हैं, उनको 50 villages के अंदर में उनको educate करवा करके उनको डॉक्टर बनाया जा सकता है, या डॉक्टर नही तो वो 50 villages में एक बार आएंगे, तो उनको कहीं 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 competition की भामना आ जाएगी और किसी ने किसी कुछ से competition में निकल जाएगी, तो आपको यह समझना है कि किसी particular village की या आजपास की area की requirement क्या है, क्या चीज की कमी है, उस कमी को समझना है और आपका उसके अंदर में आप कि क्या interest है, क्या passion है, उसके मताविक आप गाओं के अंदर में बहुत बड़ी एक भूमी का निवा सकते हैं, नेक्स्ट है कि हमारे वेस्टन राजस्तान के अंदर में ladies के अंदर में एनीमिया, यह की खून की कमी की बहुत problem होती है, जिसे चच्छा और बच्छा, lady और उसका होने वाला बच्चा उन दोनों की death हो जाती है, तो आप उनको एक health की बारे में awareness प्रोग्राम चला सकते हैं, डॉक्टरों के साथ में, सरकार इसके में बहुत बहुत करती है, आरेन टैबलेट्स को आप distribute करवा सकते हैं, और उसके बाद में next आता है, गाओं में शिक्षा की बहुत कमी है, तो आप शिक्षा की बारे में लोगों को aware कर सकते हैं, और NGO's को उसमें आप सामील कर सकते हैं, आप भी गाओं के यूद का एक organization बना सकते हैं, यूद कलब बना सकते हैं, और यह सब बिलकर की गाओं के अंदर में जो भी शिक्षा की रवस्ता है, उसको आप स आगरा के पास में हैं, उन्होंने एक ऐसी चीज कही थी, जो आज भी हमारे गाउं के लिए बिल्कुल लगो होती है, उन्होंने गहा था कि education, more education and education made perfect is the panacea for all the ills and evils our country fishing today. पैनाशिया एक word है, उसका मतलब है कि एक ऐसी दिवाई जो सब बिमारियों के अंदर में काम आती है, तो एक शिक्षा रूपी दवाई, यानि कि एक शिक्षा रूपी injection गाउं के हर व्यक्ति के अंदर में आप लगा दो, तो गाउं की बहुत सारी समश्य हैं खतम हो सकती है, ढालवः कातम हो सकता है, दूसरा रूडवाद खतम हो सकता है, मृती भोष कतम हो सकता है, और बहुत सारे अंदिविष isso चाहसन स्चिजन्स हैं, वो सब खत्म हो सकते हैं। तो शिक्षा के अंदर में आप जेसे सिक्षित यूवक और जवान यूवक बहुत बड़ी भूम का निवा सकते हैं। जहन प्रकास प्रकास जहां तक गाउं की बात है या लेंग्वेज की बज़े से पिछर जाने की बात है उसमें मैं आपके साथ सहमत नहीं हूं क्योंकि आपके आसपास के अंदर में खड़ीन गाउं हैं। इदर जहसमेर में भनियाना है, जोदकुल के अंदर में रुथकूरिया है और आप बार्मेर के अंदर में बहुत सारे जो सांगारामजी साहब हैं। जो तमिलाडो पुलिस से डीजी से डीटार हुए हैं। बहुत सारे आपके आईएस, आईपियस हैं, आपमी ऑफिसल्स हैं। वो सभी गामीर परिवेश से निकले हैं और सभी हिंदी मीडियम से ही निकले हैं। बात हिंदी या इंगिस बीडियम की नहीं है। बात यह है कि गाउं के बच्चों की सिक्षा की नीव कमजोर रह जाती है। क्योंकि ना तो गाउं के अंदर में पढ़ने का अच्छा महोल हो पाता है। ना टाइम से टीचर्स पहुंस पाते हैं। ना माता-पिता के अंदर में awareness होती है। ना सोसाइटी के अंदर में जएदा awareness होती है। ना बच्चों को कोई guide करने वाला होता है। ना उनको कोई counselling देने वाला होता है। तो इस वज़े से हमारी नीव गाउं के बच्चों की कमजोर रह जाती है। यह भासा नहीं है। यह उनकी शिक्षा की नीव कमजोर रहने की वज़े से हम पिचड़ जाते हैं। गाउं का बच्चा English medium भी लेगा तो भी उसकी अंदर में नीव कमजोरी रहेगी। क्योंकि यह जो मुल्भूत सुईधाएं या मुल्भूत धाचा जो शिक्षा के लिए होना चाहिए वो गाउं में उपलब्द नहीं है। मैं तो यह कहूंगा कि गाउं के बच्चे को कभी English medium आट फी तक लेनी नहीं चाहिए। क्योंकि environment नहीं होता है। कि जब तक environment English का नहीं होता है बच्चा अपनी concept को to clear नहीं कर पाएगा। हिंज में कम से कम उसका सोच विटार तो क्लियर होगा गाह में जो टीचर आएंगे वो ठीक से उसको पड़ा तो पाएंगे तो ये भासा का कोई फर्क नहीं पड़ता है हमारी एक आधार मूलबंत आधार ठांचा है वो थोड़ा कमजोर है फिर भी यदि आप अंग्रेजी इ के अंग्रेजी के बिना काफी मुश्किल होता है तो इसको इंप्रूब करने के लिए कुछ सजेशन हैं कि एक दो यूद का विंग बनाए जाएं हर गाहों के अंदर में जो यूवा अंग्रेजी सीखना चाते हैं उनका गुरूप बना करके वो आपस के अंदर में पढ़ा अपनाए जा सकती है इंगिल्स लेंगवाज भैट करता है उसको वह बनाए जा सकती है और उसके इंग्लिपों के अंदर में इसको बनाए जा सकते हमांना को इक काम करना चाये और एक प्रैक्तिस करते हैं क्योंकि बैसिक इंग्लीश ह concern क्या ऐक है कि we are you know always we speak in Indian languages or Hindi or regional languages all these languages flow in a flat way whereas English always flow in an up and down manner so whenever we try to speak in English our tongue creates problem because tongue is habitual to speak in our own languages which always flow in a flat way so to make a tongue trained or to give some kind of training we should always try to speak English with other friends and the difference the bill power the to me stop the jordan's recorded practice that you study the 9-12-inch anti-grappling study good-looking past from a or a few grammar the book at the past में रखनी चाहिए और ग्रूप बना करके आप पढ़ाई करेंगे सिखेंगे तो आप इसके अंदर में छाद-छे मिने के अदर में अच्छी निपूर्टा हासिल कर सकते हैं जैन सर मैं केलास कुमार सरह मैंने 2009 में आड़ी सी किया दा जब भी हमें कोई टास्क मिलता है तो ऐसा लगता है कर लेंगे कभी लगता है नहीं होगा सरह इसके लिए वील पावर को कैसे बढ़ा जाए कैसे उसमें इस्तिरता लाई जाए जैन केलास केलास यदि मन इस्तिर नहीं हो पा रहा है तो इसका एक ही कारण हो सकता है कि हमारे अंदर में उस चीज़ को करने का जो आग नहीं है एक हमारी जो एक डिजायर है वो बहुत कमजोर है अपने डिजायर को स्ट्रॉंग करने की जरूरत है हमें समझने की जरूरत है कि हुमन ब्रेन के अंदर में हुमन बाडी के अंदर में असीं ताकत है वेगनिक बताते हैं कि हम अपनी जिन्गी के अंदर में सिर्फ पांथ से साथ परसेंट अपने पोटेंशिल को ही यूज कर पाते हैं बाकी 95%, 94% हमारे तो potential है, जब मरते हैं तो जला के राह कर दिया जाता है, बहुत सकती है हमारे अंदर में, सिर्फ उसको पैचानने की जरूरत है, एक अपने राष्ट कभी हुए है, रामधारी सिंगी दिन कर, उन्होंने कहा था, कि है कौन विट्न ऐसा इस जग में, जो टिक सही मानव के मग में, ठम ठोक ठेलता है जब नर्व, पर वद के जाते पाउखर, मानव जब जोड लगाता है, तो पत्थर पानी बन जाता है, बहुत सकती है हमारे अंदर में, अब उसको किसी काम को आप कर रहे हो, तो उसको काम करने की इच्छा सक्ति को मजबूत करो, मानव जब जोड लगाता है, तो पत्थर पानी बन जाता है, ठेंक्यू सर, सर बहुत सारे दर्शक आपको अभी देख रहे हैं, एक प्रेशन मैं उनकी तरफ से आप से पूछना चाहूंगा सर, कि वर्टमान जो सदी है, वह साइंस और टेक्नोलोजिकी है, इसमें कोई दो राय नहीं, लेकिन इसके बढ़ते उपयोग से सामाजिक मुल्य और टक्निक इन दोनों के बीच में कही न कहीं विरोधाभास पैदा हो गया है, वर्टमान पीडी इसके ज़्यादा उपयोग से समवेदन हीन होती जा रही है, ऐसे क्या उपाय हो सकते है, या आपको क्या ल यह सदर से आप सही कह रहे हैं, आज के जमाने के अंदर में जो साइंस और टेक्लोजी का यूग है, बहुत तेज रफ्तार से आगे बढ़ रहा है, इस ते पचास साल के अंदर में साइंस और टेक्लोजी के अंदर में जो प्रगति हुई है, उस से पहले 5000 साल में भी नहीं आज हम बहुत तिब्रगती से आगे बढ़ रहे हैं, रैपीड स्पीड से आगे बढ़ रहे हैं, रैपीड चेंजेस हमारी जिनकी में हो रहे हैं और खास करके आज की युवा पीडी, मसीन लर्निंग हो गई है और कम्प्लीट सिस्टम इस डिजिटाइजड तो इस डिजिटल युग के अगर में हमारी रेस्पोंसिबिटी एज पेरेंट्स, एज टीचर्स, एज सोसाइटी कुछ ज़्यादा बढ़ जाती है और हमने ये तै करना है कि हमारी जुवात्मान पीडी है वो मानुविय मुल्यों के प्रती समेदन ही नहीं बने, समेदन सील रहे उसके लिए आज के बच्चों को अनाथा ले ओल्डेज, होम्स, रीहबिलिटेशन सेंटर्स, हॉस्पिटल्स या स्कृरिच्वल सेंटर्स इन सभी में भर्मन करवा करके वहां का एक्स्पोजर देकर के उनको मानुविय मुल्यों के प्रती समेदन सील रखा जा सकता है चाहिए, वर रोगरत्व हमको बच्चों के साथ ज्यादा से ज्यादा बात करने चाहिए वर लिए उनको Q excel करने लिए, ज्यादा इंगेरेज करने चाहिए, और उनके सवालों का जभाब हमें देना चाहिए पेरेंट्स को चाहिए कि वो रात के समय कम से कम रात्री भोजन जिजि दिन में पॉसिबल नहीं हो भाग बार की जिंदकी में तो रात्री भोजन तो कम से कम अपने बच्चों के साथ में बैठ के करें उनके हालशाल पूछें और उनकी दिन की अक्टिविटीज के बारे में उनके साथ में दोस्ताना व्यवार रख करके उनको इस परकार की जो मेकिनाइस्ट थॉट प्रसेस है उससे दूर रख करके मानवी मुल्यों के प्रती समवेधन शीर होने की और परिवार के महत्वर को जानने की आप जब भी बार्डमेर पदार है हमेशा स्वागत रहेगा आप जब भी आएं युवाओं का मारिक दर्शन करें और आज आप युवाओं से रूगरू हो रहे थे किस प्रकार से आप युवाओं को देखते हैं यहां के युवाओं में आपको क्या च्छमताय नजर आती धनेवाद आदर जी आपका और उजास दोनों का बाद भाद दनेवाद शुक्रिया मैं आपका आभारी हूँ कि आपने उजास के और बाकी वहों से रूगरू होने का मुझे मुझे मुका दिया यूथ से बात करना वैसे ही भी मेरा पैशन है और मैं समझता हूँ कि यूथ हमारे देश का फ्यूचर है क्वालिटिटिव यूथ होगा तो समाज की क्वालिटी अपने आप य अच्छी हो जाएगी किसी देश की क्वालिटी देश के लोगों की उपर डिपेंड करती है और उसके अंदर में यूथ की बहुत बड़ी गुमिका होती है आज यूथ से बातशीत करके बहुत अच्छा लगा और जब भी मैं कभी बार में रहूंगा नेक्स टाइम मैं तो उजास की यूआउं से वहां विक्तिगत रूप से गुदू होने का कोशिश करूँगा और यह मेरा स्वभाग्य होगा कि मैं आपसे मिल करके यूआउं से विक्तिगत रूप से गुदू कोशपों धन्यवाद थैंक यू सर आपने बहुत ही संजीद्गी के साथ यूआउं का और समस्त विध्यारतियों का मारत दशन किया यह हम सब के लिए बहुत उप्योगी होगा और एजूकेशन वास्तों में एक चिंगारी होती है धन्यवाद सर थैंक यू सर पादर जी वन्स अगेन आपका और उजास्त दोनों का धन्यवाद कि आपने मेरे को एक बाड़ मेर के एनरजेटिक एन्मोटिवेटेड यूट से रूब रूब होने का मुका दिया मैं इसके लिए आपका और उजास्त दोनों का आभारी हूँ उजास एक बहुत अच्छा काम कर रही है जो सिक्सा के जरिये लोगों को रोजगार दिलाने की कोशिश कर रही है और किसी प्रकार का पैसा चार्ज नहीं करती है एक बहुत ही पायस और पवित्र वर्ग है कहते हैं कि अन्दान परमदान जिद्यादान तक परम अने इंस अनिकाह तरपती विद्या है सहार्या जिवाव जानि कि विद्या के माध्यम से आप लोगों के जिंद्गी भर का पेट कुजा का कार्य कर रहे हो ये बहुत ही अच्छा और पवित्र काम है डाक्टर भीमराम अमिर्कर ने कहा था कि सिक्षा एक शेरनी का दूध है जो पिएगा वही शेर बन जाएगा आप यहां के जवानों को और यूद को शेर बनाने का काम कर रहे हो एक लोगों को आवाज देने का काम कर रहे हो लोगों को एक अच्छे अपने नियती के साथ में उनको सही रास्ते पे चलने का और उनकी सेल्फ स्टीम उनकी आप अच्छी कर रहे हो और आगे बढ़ा रहे हो एक बहुत अच्छा गाम है मैं समझता हूँ कि बाड़मेर के अंदर में उजास, फिट्टी विलेजर्स और रूमा दिवी जी ये तीनों कहीं कहीं रामदान जी डवुकिया खडीन, मदनकौर जी खर्ता राम जी भनियाना, बुला राम जी रतकोडिया और बल्दिव राम जी मिर्दा उन्होंने जो हमको एक रास्ता दिखाया था, उस रास्ते की उपर में आप समाज को आगे बढ़ाने का काम कर रहे हो और मुझे पूर्ण विश्वास है, मुझे ऐसा लगता है कि आप सब मिलकर के बाड़मेर के अंदर में सिक्षा और रोजकार के अंदर में एक बहुत बड़ी कांती लाने देने हैं हुझे आप लोगों के उपर में बहुत गर्व है, धन्यवाद एंड हमारे से जब भी आपको पिसी प्रकार के शयोग की जरूत पड़ी है, हम हमेशा त्यार हैं बहुत बहुत धन्यवाद आपका, थैंक्यू, जैहिंद, जैभार्द तो आज पुजास रूब गुरू में हम सब के वीच में थे बेमी साल वेक्तित्व के धनी कर्णल बल्देव सिंग जी चौधरी, जिनोंने की युवाउंग के प्रशनों के उत्तर दिये, फिर पुजास रूब गुरू में आपसे मिलेंगे किसी और शक्सियत के साथ, तब हैंगे जिसे हैंगे के एंट